हम PHET simulation के द्वारा कुछ मूलभूत पदार्थों के उपयोग से परिपथ के व्यवहार के बारे में समझने की कोशिश करेंगे। परिपथ का निर्माण। बाईं ओर रखे गए ट्रे में रखी वस्तुओं का उपयोग हम परिपथ के निर्माण के लिए करने वाले हैं। चलिए, अब हम इन वस्तुओं को लाकर उनसे परिपथ का निर्माण करते हैं। जब परिपथ पूर्ण हो जाता है, तब बल्ब जल उठता है। वोल्टेज में हुए बदलाव के कारण बल्ब की रोशनी में जो बदलाव आते हैं, उसका निरीक्षण करें। इलेक्ट्रॉन के बहाव को ही इलेक्ट्रॉन धारा कहा जाता है। इलेक्ट्रॉन धनात्मक टर्मिनल से ऋणात्मक टर्मिनल की ओर प्रवाहित करते हैं। पारंपरिक विद्युत धारा के बर्ताव को देखकर हमेशा से यह अनुमान लगाया जाता है कि धनात्मक आवेश ही प्रवाह के लिए जिम्मेदार होता है। विद्युत धारा हमेशा धनात्मक टर्मिनल से ऋणात्मक टर्मिनल की ओर बहती है। पर जब हम परिपथ के प्रवाह को इलेक्ट्रॉन मोड में परिवर्तित करते हैं, तब हम वास्तव में देख सकते हैं कि ट्रोन किस प्रकार प्रवाहित होते हैं। हमारे सिमुलेशन के लिए हम परंपरागत विद्युत प्रवाह का ही इस्तेमाल करने वाले हैं। इसी के अलावा हम परिपथ की कल्पना ढांचे के रूप में भी कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉन को साधारण इलेक्ट्रॉन मोड के विपरीत दिशा में प्रवाहित होते दिखाया गया है। जैसे जैसे हम बैटरी के वोल्टेज को बढ़ाएँगे, हमारा बल्ब अधिक तीव्रता से जल उठेगा। हम परिपथ में इससे अधिक घटकों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए परिपथ में स्विच जोड़ते हैं, जिसके सहारे हम कुछ पल के लिए विद्युत प्रवाह को रोक सकते हैं। अब हम परिपथ में पेपर क्लिप जोड़ते हैं, जो एक सुचालक है। चलिए अब परिपथ में रबर लगाते हैं, जिससे विद्युत प्रवाह रुक जाएगा। रबर एक कुचालक है। इस प्रकार परिपथ में अन्य घटकों को भी जोड़ते रहें और ये जानने की कोशिश करें कि क्या वे सुचालक है या कुचालक। धातुओं का प्रतिरोध। इलेक्ट्रॉन जब परिपथ से गुजरते हैं, तब वे प्रतिरोध का सामना करते हैं। प्रतिरोध का अर्थ होता है आवेश के प्रवाह में रुकावट। दो टर्मिनल के बीच जो विभवांतर होता है, वो आवेश के संचार को प्रोत्साहन देने का कार्य करता है, जबकि प्रतिरोध उस प्रवाह को रोकने का काम करते हैं। किसी भी पदार्थ के प्रतिरोध तीन चरों से प्रभावित होते हैं, लंबाई, क्षेत्र का अनुप्रस्थ काट और पदार्थ। प्रथम चर वायर की कुल लंबाई प्रतिरोध की मात्रा को प्रभावित करती है। जितनी लंबी वायर, उतना ही अधिक प्रतिरोध। आवेश को जिस मात्रा में प्रतिरोध का सामना करना पड़ता है, उसका सीधा संबंध उस वायर के लंबाई से होता है जिसमें से वे यात्रा करते हैं।
आखिरकार अगर प्रतिरोध आवेशवाहक और वायर में स्थित परमाणुओं के टकराव के फलस्वरूप होता है तो अगर लंबी वायर होगी तो इसका टकराव अधिक मात्रा में होगा और अधिक टकराव का अर्थ है अधिक प्रतिरोध। दूसरा चर है अनुप्रस्थ काट का क्षेत्र। यह भी प्रतिरोध की मात्रा को प्रभावित करता है। चौड़ी वायर में पतली वायर की अपेक्षा अधिक अनुप्रस्थ काट का क्षेत्र होता है, इसीलिए कम प्रतिरोध होता है। जब सारे चर एक समान होते हैं, तब आवेश चौड़ी वायर से अधिक मात्रा में प्रवाहित होगा, क्योंकि पतली वायरों की अपेक्षा उनके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्र अधिक है। तीसरा चर होता है वह पदार्थ या द्रव्य जिससे वह वायर निर्मित है। सुचालकता के परिणाम में सारे पदार्थ एक जैसे हों, यह ज़रूरी नहीं होता। कुछ पदार्थ अन्य पदार्थों से अच्छे सुचालक होते हैं और आवेश के प्रवाह के लिए कम प्रतिरोध करते हैं। चांदी को सबसे अच्छा सुचालक माना गया है, पर अपनी कीमत के कारण वह कभी भी घरेलू उपकरणों के परिपथ में वायर के रूप में इस्तेमाल नहीं की जा सकती है। तांबा और एल्यूमिनियम यह सस्ते धातु हैं और उनकी सुचालक क्षमता भी पर्याप्त है। इसी कारण घरेलू उपकरणों के परिपथ में इनका इस्तेमाल होता है। किसी भी पदार्थ की सुचालक क्षमता को उसकी प्रतिरोधकता के आधार पर सूचित किया जाता है। पदार्थ की प्रतिरोधकता उस पदार्थ की इलेक्ट्रॉनिक संरचना और उसके तापमान पर निर्भर करता है। इस आरेख में हम विविध पदार्थों का 20 डिग्री सेल्सियस तापमान पर प्रतिरोधक मूल्य देख सकते हैं। इस आरेख के अनुसार चांदी धातु में सबसे कम प्रतिरोधकता होती है और निक्रोम में सबसे अधिक प्रतिरोधकता होती है। प्रतिरोधकता एक संख्यात्मक परिणाम है जिसका मापन और प्रस्तुतिकरण गणितीय पद्धति से किया जा सकता है। प्रतिरोध की मानक मापन की इकाई ओहम है, जिसे ग्रीक अक्षर ओमेगा द्वारा दर्शाया जाता है। इस समीकरण के अनुसार किसी भी वायर का प्रतिरोध उस वायर की लंबाई के साथ सानुपात में होता है और वायर के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्र के साथ व्युत्क्रमानुपाती होता है। अगर हम सुचालक की लंबाई और उसका क्षेत्र स्थिर रखें तो सुचालक का प्रतिरोध प्रतिरोधकता के सानुपात में होता है।